Hello guys and welcome to A2R motoride. तो आज के वीडियो में मैं आपको Pros And Cons बताने वाला हूँ Bajaj Pulsar NS 125 के, जो कि न्यू मॉडल है 2023 का। तो गाइस वीडियो में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करें ताकि मेरे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
वीडियो है Pros And Cons का, तो स्टार्ट करेंगे प्रोज से, मतलब पॉजिटिव पॉइंट से। सबसे पहला और बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है NS125 खरीदने का, वो आता है इसका लुक। फ्रंट में कुछ ऐसी आपको हेडलाइट मिल जाती है जो कि बहुत ज़्यादा स्पोर्टी लगती है और ऑरेंज कलर आपको ज़्यादा अच्छा लगता है as compare to other colours. यहाँ पर 125 की बैजिंग, pulsar की बैजिंग और ये बड़ा सा टैंक आता है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको अच्छी मोटी बड़ी चेसिस मिलती है जो कि ज़्यादातर स्पोर्ट्स बाइक में आती है। अगर आपने कभी NS 200 देखी है तो आपको पता होगा इसकी चेसिस कितनी ज़्यादा स्पेशल है। वैसे ही ये बाइक की आपको चेसिस बहुत ज़्यादा स्पेशल मिलती है। फ्रंट में आपको मडगार्ड भी बहुत ज़्यादा स्पोर्टी मिलता है कार्बन फाइबर के स्टिकर्स के साथ। यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक का डिज़ाइन तक सेम मिलता है NS 200 के, और यहाँ पर अलॉय व्हील का डिज़ाइन भी आपको NS 200 से इंस्पायर्ड देखने को मिलता है। यहाँ पर रेडिएटर नहीं आता, फिर भी इन्होंने डिज़ाइन अच्छा दिया है। नीचे बेली पेन मिल जाएगा आपको, यहाँ पर इंजन आएगा, रियर में मोनोशॉक है और इसका लुक देखो, यहाँ पे स्पोर्टी लुक्स मिलते हैं। रियर की प्रोफाइल NS 125 की बैजिंग के साथ और यहाँ पर रियर प्रोफाइल ऐसे देख सकते हैं। NS 125 one of the best looking bike है 125 सीसी की। और यहाँ पर आपको पूरी की पूरी प्रोफाइल देख सकते हैं। सीट आपको स्प्लिट मिलती है, मतलब डबल सीट मिलती है, स्प्लिट सीट सेटअप है, ये भी बहुत ज़्यादा स्पोर्टी रहता है। और इसका मस्कुलर सा टैंक, यहाँ से भी आपको अच्छा लुक मिल जाता है टैंक का। जैसे कि मैंने आपको 360 लुक बताया, तो यहाँ पर पहला प्रो रहता है इसका overall look. Pro number two है, मतलब पॉजिटिव पॉइंट नंबर टू है इसका सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल। इसके अंदर आपको अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन मिलती है, जैसे कि speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, tachometer मिलता है। एनालॉग में साइड स्टैंड इंडिकेटर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी मिलता है। यहाँ पर आपको A F E one, A F E two, I F E मिल जाता है और फ्यूल गेज डिजिटल में मिलता है। और यहाँ पर neutral light, engine check light मिलती है, low battery indicator, gear position indicator इसके अंदर नहीं आता और मोबाइल की कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलती। बाकी आपको सारे फीचर्स मिलते हैं, यहाँ तक कि आरपीएम लिमिट मिलता है और सर्विस रिमाइंडर भी आता है इसके अंदर। यहाँ पर तो यहाँ पर अच्छे खासे फीचर्स हैं 125 सीसी के हिसाब से। साथ ही साथ क्लिप ऑन हैंडल बार देखने को मिलता है NS 125 में, और 125 सीसी के ज़्यादातर बाइक्स में ये फीचर आपको नहीं मिलेगा। बैकलिट स्विचेस आते हैं इसके अंदर, देख सकते हैं यहाँ पर आपको बैकलिट स्विचेस मिलते हैं। ये भी फीचर आपको 125 सीसी के दूसरे ब्रांड से नहीं मिलेगा। बजाज दे दे वो अलग बात है। इंजन किल स्विच मिलता है, सेल्फ स्टार्टर है, लेफ्ट साइड में पासिंग स्विच, ये लो बीम हाई बीम बटन, ये इंडिकेटर वाला बटन और इसके नीचे हॉर्न। और यहाँ पर मिलता है आपको रियर व्यू मिरर, जो कि अच्छा प्रैक्टिकल है, पूरी रोड दिखती है पीछे वाली, मतलब स्पोर्टी लुक्स के साथ आपको प्रैक्टिकल रियर व्यू मिरर दे दिया। तो दूसरा पॉजिटिव पॉइंट, दूसरा प्रो रहता है इसका कॉकपिट का डिज़ाइन और इंस्ट्रूमेंट कंसोल। तीसरा प्रो है इसकी टैंक कैपेसिटी। यहाँ पर आपको 12 लीटर की मैसिव टैंक कैपेसिटी मिलती है।
As compare to T V S Raider, S P one twenty five, Shine one twenty five सबसे ज़्यादा टैंक कैपेसिटी इसके अंदर आती है। यहाँ तक कि pulsar 125 से भी आपको ज़्यादा टैंक कैपेसिटी इसमें मिलती है। pulsar 125 में साढ़े ग्यारह लीटर की टैंक कैपेसिटी आती है, जो कि दूसरे कॉम्पिटिशन से ज़्यादा ही है, लेकिन इसके अंदर आधा लीटर आपको ज़्यादा मिलेगी टैंक कैपेसिटी। तो यहाँ पर तीसरा पॉजिटिव पॉइंट रहता है बारह लीटर वाली massive tank capacity. Pro number four है ग्राउंड क्लियरेंस। यहाँ पर 179 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। मेन स्टैंड है यहाँ पर, साइड स्टैंड भी है और इंजन कट ऑफ सेंसर भी मिलता है आपको। फीचर्स की कमी नहीं रखी। ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा रहने की वजह से ऑफ रोडिंग की कैपेबिलिटीज़ बढ़ जाती है। बड़े बड़े गड्ढों में भी जाएंगे तो आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं रहती। तो यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है चौथा प्रो। पांचवा प्रो बनता है इसका इंजन। यहाँ पर आपको हाई परफॉर्मेंस इंजन मिलता है 125 सीसी के हिसाब से। पहले तो ये फोर वाल्व इंजन है और इसके अंदर स्पेक्स मिलते हैं 125 CC air cooled single cylinder four stroke four valve B S six phase two compliant fuel injected engine. और इससे आपको मैक्स पावर मिलती है ट्वेल्व पी एस की और मैक्स टॉर्क मिलता है इलेवन न्यूटन मीटर का with five speed gear box. यहाँ पर किक भी मिलता है आपको। तो यहाँ पर इंजन पांचवें पॉजिटिव पॉइंट में इसलिए आता है क्योंकि इसके अंदर आपको बारह बी एच पी की पावर मिलती है, जो कि सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है। साथ ही साथ इसकी परफॉर्मेंस आपको टॉप एंड में बहुत बढ़िया मिलेगी। मतलब एक साढ़े सात हज़ार आर पी एम क्रॉस करेंगे तो आपको पता चलेगा इसके अंदर कितनी ज़्यादा परफॉर्मेंस है। As compare to other one twenty five C C bikes इसका टॉप एंड परफॉर्मेंस सबसे आगे निकलता है, सबसे निखर के आता है। टी वी एस रेडर से भी बढ़िया रहती है इसकी टॉप एंड परफॉर्मेंस। तो यहाँ पर पांचवा प्रो है इसका हाई परफॉर्मेंस इंजन। छठा प्रो है मोनोशॉक। यहाँ पर आपको रियर में मोनोशॉक मिलता है सेवन टाइम एडजस्टेबिलिटी वाला, वो भी नाइट्रॉक्स है। तो मोनोशॉक ज़्यादातर 125 सीसी के बाइक्स में नहीं आता, टी वी एस रेडर में मिलेगा, दूसरा इस बाइक के अंदर। बाकी आपको pulsar 125 में भी नहीं मिलता, शाइन 125 में भी नहीं मिलता, ग्लैमर 125 में भी नहीं मिलता और एस पी 125 में भी नहीं मिलता। लेकिन इसके अंदर आता है तो इसका फ़ायदा क्या है, हाईवे पर स्टेबिलिटी बढ़िया मिलेगी, कंफर्ट लेवल बढ़िया मिलेगा इस बाइक से और स्पोर्टी लुक्स भी मिल जाएंगे आपको। तो यहाँ पर सिक्स प्रो है इसका मोनोशॉक सिस्टम। सातवां प्रो है अंडर बेली एग्जॉस्ट का साउंड। यहाँ पर आपको साउंड बहुत बढ़िया मिलता है एन एस वन ट्वेंटी फाइव का। As compare to other one twenty five C C bikes आपको इतना बढ़िया साउंड नहीं मिलेगा किसी बाइक से। सुनो आप साउंड, और मीटर का भी देखो डिज़ाइन। जैसे कि आपने एन एस वन ट्वेंटी फाइव का साउंड सुना, आपको साउंड कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बताना। और सातवां पॉजिटिव पॉइंट रहता है इसका स्पोर्टी साउंड 125 सीसी कैटेगरी के अंदर। आठवां प्रो है मोटे टायर्स। फ्रंट में आपको 80 सेक्शन का नॉर्मल टायर मिलेगा 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ। रियर में आपको 100 सेक्शन का टायर मिलता है जो कि शाइन से ज़्यादा है और अपनी एस पी वन ट्वेंटी फाइव से भी बढ़िया है 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ। तो इससे क्या है, कॉर्नर करने में मदद मिलती है, साथ ही साथ स्पोर्टी लुक्स मिल जाते हैं और मोटा टायर होने के ग्रिपिंग के भी फायदे रहते हैं। तो ग्रिप भी बढ़िया मिलेगी इस बाइक के अंदर आपको।
तो यहाँ पर आठवां प्रो रहा इसके मोटे टायर्स। अब तक मैंने आपको आठ प्रोज बताए पॉजिटिव पॉइंट्स, अब नेगेटिव पॉइंट्स मतलब कॉन्स की तरफ चलेंगे। सबसे पहला कौन आता है, पहला नेगेटिव पॉइंट है इसका लो माइलेज। इस बाइक से आपको परफॉर्मेंस जितनी अच्छी मिलेगी उतनी ही कम माइलेज मिलेगी। मतलब यहाँ पे क्या है, अगर आप ज़्यादा रेव करेंगे, ज़्यादा एक्सेलरेटर देके चलाएंगे बाइक, टॉप एंड में ही ज़्यादा रहेंगे, तो आपको बाइक से माइलेज कम मिल सकता है, लगभग पैंतालीस पचास का ही माइलेज मिल सकता है अगर आप बहुत ज़्यादा रफली राइड करते हैं एन एस वन ट्वेंटी फाइव को। तो ये बात याद रखो, यहाँ पर पहला कौन है, लो माइलेज। अब बात कर लेते हैं दूसरे कौन की। तो यहाँ पर दूसरा कौन है, हाई प्राइसिंग, एक्सपेंसिव प्राइसिंग। यहाँ पर एक लाख छत्तीस हज़ार ऑन रोड पड़ती है एन एस वन ट्वेंटी फाइव। अगर अपन एक दो हज़ार एक्स्ट्रा देंगे तो आपको पल्सर 150 भी मिल जाएगी, तो ये एक फ़ायदा रहता है। पल्सर 150 में ज़्यादा परफॉर्मेंस मिलेगी, ज़्यादा कंफर्ट लेवल मिलेगा as compare to this one, लेकिन लुक थोड़ा ओल्ड लगेगा उसका। तो यहाँ पर क्या है, 150 सीसी के रेट में आपको 125 सीसी बाइक मिल रही है, ये भी बात याद रखो। और साथ ही साथ ये आपको एक्सपेंसिव ही लगेगी as compare to other 125 CC bikes. ये रहा दूसरा कौन। अब बात कर लेते हैं तीसरे कौन की। जितना स्पोर्टिस का लुक है वैसे ही पिलियन कंफर्ट उतना खास नहीं मिलता आपको as compare to S P one twenty five, Pulsar 125 single disc. यहाँ पर पिलियन कंफर्ट आपको कम मिलेगा, सीट आपको अच्छी दिखेगी लेकिन कंफर्ट लेवल जो है पिलियन का कम रहेगा as compare to other 125 CC bikes. हो सकता है टी वी एस रेडर से भी आपको पिलियन कंफर्ट इस बाइक का कम लगे, तो अगर आप पिलियन के साथ राइड करते हैं तो ये भी बात याद रखो, आपको पिलियन कंफर्ट कम मिलेगा इसके अंदर। कॉन नंबर फोर है no mobile connection with instrument console. यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट कंसोल सेमी डिजिटल मिलता है लेकिन मोबाइल कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलती आपको, ना ही ऐप की कनेक्टिविटी है, ना ही ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है और ना ही मोबाइल का चार्जिंग पॉइंट आता है इसके अंदर। जैसे कि एन वन सिक्सटी के अंदर मोबाइल चार्जिंग पॉइंट मिलता है आपको, लेकिन एन एस वन ट्वेंटी फाइव के अंदर ये चीज़ों की कमी मिलती है आपको। अब तक मैंने आपको चार काउंट बताए और आठ पॉजिटिव पॉइंट बताए। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बताना। तो गाइज आज के वीडियो में मैंने आपको Bajaj Pulsar N S one twenty five के Pros And Cons बताए। आपको बाइक कैसी लगी आप वो भी कमेंट सेक्शन में बताना। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो, इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। आज के वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, गुड बाय गाइस।